Hello friends, good evening. Good evening my dear friends, कैसे हैं दोस्त? मज़े में हैं, बिंदास, झकास। तो चलिए दोस्त, अब वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और वीडियो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप क्लास ट्वेल्थ के छात्र हैं तो, ठीक है। तो देख सकते हैं स्क्रीन पे आज हम लोग पोएट्री सेक्शन के सेकेंड लेसन पढ़ेंगे, ठीक है, जिसका नाम है Song of Myself, खुद के लिए गीत। खुद के यानी अपने आप में ही मग्न रहो, अपने आप में गाना गाओ, जहां भी रहो मुस्कुराते रहो, गाना गाते रहो, ठीक है। और Song of Myself का मतलब होता है खुद का गीत, अपना खुद का स्वयं का बनाया हुआ भजन, गान, गुणगान, जो भी बोलो। लिखे Walt Whitman, याद कर लो। पूछेगा ऑब्जेक्टिव कि Song of Myself किसने लिखा है, तो बोलना Walt Whitman. किसने लिखा है भाई साहब? Walt Whitman. कोई दिक्कत? आराम से बता देना। अब आप एक चीज याद करो, Walt Whitman का जन्म कब हुआ है? My dear friends, Walt Whitman का जन्म कब हुआ? 1819 में, मृत्यु हुई 1892 में, ठीक है। हाँ, यह ऑब्जेक्टिव बहुत बार पूछा है, Walt Whitman को कौन सी उपाधि मिली है, तो इनको, इनको लोग बोलता है पीपल्स पोएट, लोगों का कवि, ठीक है। ये जो भी लिखते थे सबके हित में, सब लोग के लिए लिखते थे, ठीक है, हर लोग के लिए, दुनिया को हर एक व्यक्ति जो व्यक्तिगत जिंदगी जीता है, ठीक है, इनको व्यक्तिगत जिंदगी बहुत ही पसंद था, इसीलिए यह एक इंडिविजुअल पोएट भी कहलाते हैं, ठीक है। और एक और है, परहैप्स शायद the most individualistic literary figure, कर शायद जो व्यक्तिगत होता है ना साहित्यिक दृश्य, जो व्यक्तिगत जो खुद के लिए कविता या कहानी लिखते हैं उनको बोलते हैं individualistic literary figure that America has ever produced. America में शायद जितने भी आज तक कवि जन्म लिए हैं जो कि व्यक्तिगत साहित्य क्षेत्र से उभरे हैं या व्यक्तिगत खुद के लिए कुछ लिखे हों, उन सभी में यह एक महान छवि वाले कवि थे जिसका नाम था Walt Whitman, ठीक है। He began working as a carpenter, यानी शुरुआत में उन्होंने पहले कौन सा काम शुरू किया, एक बढ़ई के रूप में, कारपेंटर के रूप में काम किए, बिफोर हिज ट्वेल्थ बर्थडे, यानी जब वो 12 साल के हुए उससे पहले उन्होंने काम करना शुरू कर दिया था, वो भी एक कारपेंटर यानी बढ़ई के रूप में। बताइए, मेहनती जो होते हैं बाबू, दुनिया कोई भी आंधी तूफान, दुनिया की कोई भी पत्थर उनका रास्ता नहीं रोक सकती है, बशर्ते आप मेहनती हो तो। आपके लिए Hindi भी यहाँ पे लिख दिए बाबू, Walt Whitman का जन्म 1819 में, मृत्यु 1892 में और लोक का कवि कहा जाता है। ये व्यक्तिगत साहित्य लेखन में शायद अमेरिका के साहित्यकारों में सबसे महान थे। वही बताया था ना, व्यक्तिगत रूप से जो कवि होते हैं जो खुद के लिए लिखे, उनमें सबसे महान कवियों में साहित्यकारों में से एक थे। कहाँ पे? अमेरिका में। और यह 12 वर्ष के साल से, यानी जब यह 12 साल के हुए तो उससे पहले यह बढ़ई का काम शुरू कर दिए थे। अब आइए यहाँ पे बाबू, नेक्स्ट क्या कर रहा है, नेक्स्ट है आप लोग के लिए बहुत ही important line, he also worked as a printer, यानी कि यह उन्होंने प्रिंटर का भी काम किया था। प्रिंटर होता है बाबू जो प्रकाशक छपाई उपाई करते हैं। एंड टीचर का भी काम किए, एडिटर जो कि आपके न्यूज़पेपर में लेखक लोग होते हैं, एडिटर बोलते हैं। And was volunteer nurse during the civil war, जो घरेलू लड़ाई हुआ था उनमें ये अपनी स्वयं की इच्छा से, बाबू मैं बता दूँ कि वॉलंटियर मीन्स तो है स्वयं इच्छा, अपनी इच्छा से इन्होंने उन सारे जख्मी लोगों को जो चोटील हुए थे लड़ाई के वक्त उनकी सेवा किए थे। यानी इनको ये, ये व्यक्तिगत जिंदगी जीना चाहते थे, इनको मजा आता था, जो मन करता था वो करते थे, किसी से कुछ पूछते नहीं थे, ठीक है। यहाँ पे लिखा है वह एक प्रकार प्रकाशक थे, शिक्षक और संपादक के रूप में भी काम किया। गृह युद्ध में वॉलेंटियर, जो बिना लाभ के कोई काम करता है उसको वॉलेंटियर बोलते हैं, काम किया, ठीक है, और लोगों की सेवा की। अब यहाँ पे विटमैन्स पोएट्री, जो विटमैन्स की कविताएँ हैं, ऑल ऑफ विच सारा देखा जाए उसमें सबसे जो बेहतरीन कविता है उनकी, उसका नाम है लिप्स ऑफ ग्रास। ये याद करो माय डियर फ्रेंड्स, ये आपको काम आएगा ट्वेल्थ एग्जाम में, बार बार पूछता है कि लिप्स ऑफ ग्रास किसने लिखा है, तो बताना है भैया यह लिखे हैं, कौन लिखे हैं, वाट विटमैन लिखे हैं। कोई दिक-, दिक्कत? अब आइए यहाँ पे क्या कर रहा है नेक्स्ट, नेक्स्ट है माय डियर कि इज नोन, जो उनका लिप्स ऑफ ग्रास है वह जानी जाती है फॉर इट्स फ्री रिदम, यानी कि स्वतंत्र, जिसको मुक्त छंद बोलते हैं, यह स्वतंत्र मुक्त रूप से लय से बिल्कुल मुक्त है। इनकी कविताओं में कोई लय वे ये कोई, ए, न-, नखरा नवाजी ये सब नहीं होता है। उनकी कविताएँ जो होती है एकदम फ्री होती है, फ्री रिदम, लय से तो मुक्त होती है। एंड लैक ऑफ रेम्स, और शायद उनकी कविताओं में सचमुच लय का बहुत ही कमी होता है, उनका कोई कविता लयदार नहीं होता है, ठीक है, उसमें कोई रिदम, लय, ताल, सुर ये सब नहीं होते हैं। Whitman first published at it at his own expense in 1855। Whitman ने पहली बार 1855 में अपनी कविता खुद के पैसा से, अपनी खर्च पे उसको प्रकाशित किया, ठीक है। यहाँ पे लिखा है भाई, देख सकते हैं, जो अपने मुक्त लय और तुगलबंदी का अभाव के रूप में, तुगलबंदी में उसमें कोई ज़्यादा नुक्सा नुक्सी नहीं होता है, इनकी कविताएँ में लय नहीं होती है बिल्कुल। विटमैन अपनी पहली पुस्तक स्वयं के खर्च पर 1855 में प्रकाशित किए। अब आइए नीचे नेक्स्ट क्या कर रहा है, अब कह रहा है भाई साहब, हाउएवर फिर भी या यद्यपि the free form of the poems, जो इनकी कविताओं होती थी कविताएँ, वह मुक्त रूप से एंड जॉयफुल और आनंदपूर्ण, देखो यहाँ पे लिखा है However, the free form of the poems and the joyful dedication to the importance of the individual, यानी उनकी जो भी कविताएं होती थी स्वतंत्र रूप से कविताएं और आनंदपूर्ण होती थी और पूर्ण रूप से समर्पित होती थी किसके लिए, जो व्यक्तिगत जिंदगी जीता है उसके महत्व को, यानी व्यक्तिगत महत्व को ये बहुत ज़्यादा, व्यक्तिगत को बहुत ज़्यादा महत्व दिए, बहुत ज़्यादा। And were not well received at first, और पहली बार जब ये व्यक्तिगत कविताएं लिखे तो कोई व्यक्ति इनकी कविताओं पे ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, इसे ज़्यादा महत्व नहीं दिया, लोगों को रुचि नहीं आया पढ़ने में फर्स्ट टाइम। लिखा है यहाँ पे, यद्यपि कविताओं का मुक्त रूप और आनंदपूर्ण समर्पण व्यक्तिगत महत्व के लिए पहली बार में स्वीकार नहीं किया गया। जब फर्स्ट टाइम लिखे तो अमेरिका में इनकी कविता को लोग महत्व नहीं दिया, ठीक है। अब कर इनफैक्ट सचमुच या सत्य बोलते हैं, हिज कलेक्शन ऑफ पोएम्स, जो उनकी कविताओं का संग्रह था, कॉस्ट व्हिटमैन हिज जॉब, यानी कविताओं का जो संग्रह था धीरे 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 इनकी, इनका जॉब ही चला गया। इतना ना कीमत, कविताओं में इतना पैसा लगता था कि धीरे धीरे बेचारे क्या हो गए, इनकी जॉब छूट गई। And as it was taken to be obscene, obscene बोलते हैं अश्लील, और फर्स्ट टाइम इनकी कविता शुरू में लोग बहुत ही इसको अभद्र अश्लील मानने लगा। इनकी कविताएं शुरू में लोग बोलता था कि इनकी कविताओं से समाज में गंदगी फैलती है, यानी कि ये सेक्सुअल बातें लिखते हैं, ऑब्सीन माने अश्लील बातें लिखते हैं। In 1981 आफ्टर मेनी एडिशन, 1981 में बहुत सारे बुक छपने के बाद, आफ्टर मेनी एडिशन, बहुत सारे एडिशन निकला, बहुत सारा भाग निकला इनकी कविताओं को, कविताओं का। अंत में कविता मिला Leaves of Grass. Finally found a publisher, अंत में यह कविता एक पब्लिशर के पास पहुंची, यानी प्रकाशक के पास, जो willing to print, print it uncensored, जो इस कविता में बिना किसी छेड़छाड़ किए, बिना किसी बदलाव का वह बंदा फैसला किया कि मैं इनकी कविता अपने पैसा से छापूंगा, ठीक है। आपने देखा होगा फिल्म ना, बागवान, बागवान में अमिताभ बच्चन क्या लिखता है, कविता लिखता है, कहानी लिखता है, अपना खुद, अपनी खुद की कहानी, और उसके पास पैसा नहीं कोई किताब को छापे निकलवाए, तो किसी व्यक्ति, अ, को मतलब क्या था, उसकी, उसकी जो कहानियाँ हैं पहुँच जा रही किसी पब्लिशर के पास, और पब्लिशर को पढ़ के बहुत ही अच्छा लग रहा है वो कविता कहानी, तो आके अमिताभ बच्चन क्या बोलता है कि मैं चाहता हूँ कि आपकी किताब मेरे प्रकाशक के माध्यम से छपे, ठीक है। अब यहाँ पे क्या कर हुआ, सबका हिंदी लिख दिया गया है, देख सकते हैं। नेक्स्ट आइए यहाँ पे, Translations of this collection were enthusiastically received in Europe. इसका अनुवाद, इस संग्रह का, लीव्स ऑफ ग्रास का जो संग्रह था, इस संग्रह का अनुवाद यूरोप में उत्साहपूर्ण स्वीकार किया गया। याद रखिए, यूरोप में इनकी कविताओं का जो अनुवाद हुआ विभिन्न भाषाओं में किया गया और बहुत सारे लोगों ने उत्साहपूर्ण इसको स्वीकार किया।
But Whitman remained relatively unappreciated in America. लेकिन घर की मुर्गी दाल बराबर, सुने बाबू, अमेरिका के थे बट इनके खुद के देश में इन्हें लोग वैल्यू नहीं दिया और इन्हें सराहा नहीं, प्रशंसा नहीं किया, लेकिन वही दूसरे देशों में इनकी कविताओं को उत्साह से जोश में पढ़ा गया। ये तो सच बात है। चाइना में, जापान में गौतम बुद्ध को लोग भगवान और देवता मानते हैं, पूजा करते हैं, उनकी हर एक बात को याद करते हैं। लेकिन हमारे देश में गौतम बुद्ध के बारे में बोल दिया जाए बच्चों से कि बाबू आप बीस लाइन बोलो तो बच्चे नहीं जानते हैं। It was only after his death, लेकिन हुआ इन्हें अमेरिका में भी प्रशंसा मिला, लेकिन वही बात हुआ कि जब जिंदा थे तो कोई भाव मोल इज्जत नहीं मिला, लेकिन जब मर गए तो लोगों ने बहुत प्रशंसा किया। It was only after his death that he could win appreciation. उनकी मृत्यु के बाद बहुत सी, बहुत सब क्या होता है, बहुत प्रशंसा किया गया उनका in America for his original and innovative expression of American individualism. यानी उनका इतना प्रशंसा हुआ अमेरिका में, जो लिखे थे अपनी कविताएं किसके लिए, जो असली वास्तविक इनोवेटिव एक्सप्रेशन जो उनका अभिव्यक्त था किसके प्रति, अमेरिकन व्यक्तिगत के रूप में जो प्रस्तुत किए थे कविताओं में सीधे रूप से, ठीक है, तो लोगों ने बहुत प्रशंसा किया। लेकिन जिंदगी यानी जिंदा थे तब नहीं, मरने के बाद। देखो लिखो क्या लिखा है, उनके मृत्यु के बाद ही अमेरिका में स्वीकारिता मिली, यानी स्वीकार किया गया। अमेरिका व्यक्तिगत, अमेरिकी व्यक्तिवाद, व्यक्तिवाद की असली नवीनता यानी परिवर्तनात्मक की वजह से उन्हें पसंद किया गया। बहुत बढ़िया तरीके से लिखे थे। इंडिविजुअल क्या होता है, फर्स्ट टाइम है, अ, Walt Whitman जो इंडिविजुअल लाइफ के बारे में लिखे थे, ठीक है, इसीलिए उनको लोग इंडिविजुअलिस्टिक पोएट्री बोलता है, ठीक है, इस पर भी ध्यान देना है। नेक्स्ट आइए, हिज इंपॉर्टेंट वर्क्स इंक्लूड, उनकी महत्वपूर्ण किताबों का नाम है कुछ लिस्ट जरूर नोट बनाना। लिप्स ऑफ ग्रास है 1855 में एंड ड्रम टैप्स 1866 में। उनकी महत्वपूर्ण रचनाओं में सबसे इंपॉर्टेंट आता है Leaves of Grass and Drum Taps, ठीक है, शामिल है। अब पढ़ेंगे Song of Myself, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये लाइन है। I celebrate myself, celebrate का मतलब होता है दोस्त, सेलिब्रेट मीन्स होता है महोत्सव मनाना, अपना बर्थडे मनाओ या मैरिज एनिवर्सरी मनाओ या छठियार मनाओ। I celebrate myself यानी कि मैं तो भाई खुद में अपने आप में ही पर्व त्यौहार उत्सव सब मनाता हूँ। खुद में खुद को ही पर्व मानते हैं, खुद को त्यौहार मानते हैं, खुद को बर्थडे मानते हैं, खुद ही को अपना मैरिज एनिवर्सरी मानते हैं। एंड सिंग माई सेल्फ, अपने आप में ही गाना गाते हैं। मैं गाता रहा ना था, खुद में गाना गाओ, चल चला चल चल तू, खुद में गाना गाओ, मग्न हो दुनिया भाड़ में जाए दुनिया, मैं बजाऊं हारमोनिया, ठीक है।
एंड what I assume, इनका कहने का मतलब है, यहाँ पे थोड़ा सा कवि दिखा रहे हैं कमांड सेंटेंस जिसको बोलते हैं, यहाँ पर बोल रहे हैं कि जो मैं एज्यूम करता हूँ, जिस चीज़ को मैं एक्सेप्ट करता हूँ, जिस चीज़ को मैं मानता हूँ, आप भी you shall assume, आप भी उस चीज़ को मानो। इनका कहने का मतलब है मैं जिस तरह से जी रहा हूँ व्यक्तिगत जिंदगी, आपसे रिक्वेस्ट है आप भी वैसे ही जियो। और सचमुच बताया दोस्त, इंडिविजुअल लाइफ दे, जी कर देखना बहुत ही मजा आता है। इस समाज से तुम बचे रहोगे, नहीं तो लोग समाज तुम्हें बर्बाद कर देगा, कान भर देगा, ठीक है। For every atom, atom is the particle of body, शरीर का हर एक हिस्सा, प्रत्येक हिस्सा बिलोंगिंग टू मी, जो मेरे अंदर वास करती है, हर एक शक्ति, हर एक ताकत जो नेचुरल ताकत है, जो शरीर में भगवान ने जो ज्ञान इंद्रिया दिया हमको सुनने की, समझने की, बोलने की, सोने की, खाने की, हर वह शक्ति as good as belongs to you, हर व्यक्ति में वह शक्ति है। मेरे शरीर में जो कुछ भी है, जो भी खून का एक एक कतरा या शरीर का हर एक अंग, वह ताकत, वह शक्ति जो मुझ में है, उतना ही अच्छी तरह से, उतनी अच्छी तरह से आप सब में है, ठीक है। यहाँ पर देखिए, मैं स्वयं उत्सव मनाता हूँ, स्वयं गाता हूँ, और मैं जो मानता हूँ तुम भी उसको मानते हो, मानते होंगे, क्योंकि मेरे शरीर के अंदर के प्रत्येक कण जो मेरे अंदर है वह तुम्हारे अंदर भी है, ठीक है। नीचे आइए, यहाँ पे, यहाँ पे खूब बढ़िया लिखा है, very good line. I loaf, loaf, loaf बोलते हैं भाई लोफर लोग, सुन लीजिए, जो घूमते हैं बिना मतलब का इधर उधर, तो कह रहे हैं कि मैं भी इधर उधर घूमता हूँ, भटकते रहता हूँ, कोई काम धाम तो है नहीं, खुद से प्यार करता हूँ, I love myself, I respect myself, I enjoy myself, सब कुछ खुद से ही करते हैं, इंडिविजुअल लाइफ जीते हैं, जी रहे हैं। एंड इनवाइट माई सोल, और मैं इधर उधर जब घूमता हूँ, खूब भटकता हूँ, तो उस समय इतना मग्न हो जाता हूँ कि अपनी आत्मा की, या सोचिए कोई व्यक्ति अपने अंदर की आत्मा को बुला लेता है, यानी लगता है कि वो जिंदगी बिल्कुल अपने आप में घुस गया है, ये अपनी आत्मा की हर एक पुकार को सुन सकते हैं। एंड I लीन, जब मैं आराम से आंखें बंद करके आराम करता हूँ, एंड तब मैं उस समय इधर उधर जब घूमता हूँ, भटकता हूँ, तो सोचिए वह इतना खो जाते हैं अपने आप में, इतना शांत हो जाते हैं, एट my ease, अपने तरीके से शांति से, observing a spear of summer grass, जो ग्रीष्म काल की गर्मी के समय में जो सुबह सुबह का जो निकला हुआ घास होता है, आपने मोथा का नाम सुना होगा, मोथा, आपने दूब का नाम सुना होगा, दूब, ठीक है, दू अभ, ये ऐसे घास है जिनके नोकीले टोंटी होते हैं ऐसे ऐसे, और ये टोंटी होते हैं वो एक भाला की तरह होते हैं, ठीक है, उसको स्पीयर बोलते हैं, कांटा। और इसको भी वो एहसास करते हैं, यानी सामने बैठ के झुक कर और घास के सोचिए कण को, वो पत्ता जो नोकीला होता है उसको भी ये देखते हैं, महसूस करते हैं, एहसास करते हैं अपने अंदर, ठीक है।
यानी इनके कहने का मतलब जानते क्या है, ये जो कवि है ना, कवि यहाँ पे कह रहे हैं कि भाई साहब मैं एक, अ, ईसाई धर्म का हूँ, ठीक है, और इनका जो ईसाई धर्म में ध्यान से इनको ज्ञान की बातें दी जाती है, ईसाई धर्म में बहुत सारे पाठ पढ़ाया जाता है कि अच्छाई क्या है, बुराई क्या है। तो यहाँ पे ये एक इंसान की तरह सोच रहे हैं कि ये सब पूरा देश तो अपना ही है, हम सब एक ही माता पिता के संतान हैं, सबका मालिक एक, फिर क्यों बटा हुआ संसार है, सच पूछो तो सारी दुनिया अपना ही परिवार है। जब मैं इधर उधर घूमता हूँ ना, तो इसी समाज में से कुछ ऐसे ऐसी ऐसी चीज़ों को देखता हूँ, कुछ असहनीय चीज़, कुछ एंटी सोशल पर्सन जो उनको समर ग्रास के जो उस घास का तिनका जो कांटा होता है ऊपर का जो नोकीला, वो आँखों में जैसे चुभता है ना, उस प्रकार से बोल रहे हैं। इनका कहने का मतलब है धार्मिक व्यक्ति हैं, आ, इस बात को नहीं मान रहे हैं, फिर भी कुछ ऐसे हमारे देश में लोग हैं जो धर्म के नाम पर, जाति के नाम पर लड़ रहे हैं, और वही लोग यह आपके घास का क्या बन गए, वो घास का तिनका बन गए जो आँखों में चुभता है लेखक को। देखिए कितना बढ़िया बात बोल रहे हैं यहाँ पर। देखिए, माई टंग, मेरी जो तालू है, जीभ है, and every atom my blood, मेरे खून का एक एक कण जो है कतरा है, फॉर्म्ड फ्रॉम the soil, इसी मिट्टी से बना है, जिस मिट्टी पे हम हैं, जहाँ पे मेरा जन्म हुआ है, यानी अमेरिका के बारे में कर रहे हैं, इसी हवा से बना है, this air, and born here of parents, और मैं अपने माता पिता से यहाँ पे क्या हूँ, जन्म लिया हूँ, and born here from parents the same, और यहाँ पे मेरे माता पिता का भी जन्म यहीं पे हुआ है, और वो अपने माता पिता से हुए हैं, यानी मेरे दादी से, दादा दादी से। फिर क्या कर रहे हैं, एंड देयर पेरेंट्स, फिर इनके माता दादा दादी के बाद देयर पेरेंट द सेम, यानी कहने का मतलब यहाँ पे देखिए तीन लाइन, मेरा जन्म यहीं पे हुआ, मेरे माता पिता का जन्म फिर उनके माता पिता से हुआ, फिर उनके माता पिता का जन्म मेरे परदादा परदादी से हुआ, यानी हम सब कहीं ना कहीं तो एक ही खून का है। इस तरह से कड़ी चलता जाएगा, मैं, मेरे पापा, मेरे पापा का बाबा, दादा, परदादा, ये कहीं ना कहीं जाके मिल जाएगा धरती पे। फिर वह एक व्यक्ति जिसे ये सारी दुनिया फैली है। तो देखा जाए तो हम सब तो एक ही इंसान के संतान हैं, सबका मालिक एक, फिर क्यों बटा हुआ संसार है, सच पूछो तो सारी दुनिया अपना ही परिवार है। फिर यहाँ पे जब सब लोग एक ही तरीका के रह-, हुए, एक ही व्यक्ति के संतान हुए, एक जैसे हुए, तो यही पे इनके कहने का मतलब है कि यह जो समर ग्रास, इसमें से कुछ एंटी सोशल लोग हैं जो, जो कि समाज को गंदा कर रहे हैं। तो जब वह घूमते हैं, भटकते हैं, देखिए ये कहने का अर्थ क्या है कवि का, कि जब मैं अपनी आत्मा को सुनता हूँ, इधर उधर घूमता हूँ, देखता हूँ, कुछ लोग जो मिलते हैं इस समाज में एंटी सोशल, जो समाज को खा रहे दीमक की तरह, ये सब चुभता है उनको आंखों में, ठीक है।
अब आइए नीचे यहाँ पे आई नाउ, ये ऑब्जेक्टिव पूछा है, I now thirty seven years old, मैं सैंतीस साल का हूँ, and in perfect health begin, और पूर्ण रूप से स्वस्थ हूँ। कभी ऑब्जेक्टिव पूछा है कितने साल के हैं, तो सैंतीस साल के और पूर्ण रूप से परफेक्ट हैं, ठीक है। मैं बीच, वही है हिंदी है, विचरण कर इधर उधर घुमा करता हूँ, अपनी आत्मा को आमंत्रित करता हूँ, मैं आराम करता हूँ, अपने हिसाब से घूमता फिरता, गर्मी के घासों के कटीले पर नोक का अवलोकन करता हूँ। और यहाँ पे आइए, मैं आज मैं पैंतीस साल का हूँ, पूरी तरह से स्वस्थ हूँ। And hoping to cease not to till death, और उम्मीद करता हूँ कि मैं ऐसे ही अपने आप को मरते दम तक नहीं रोकूं, घूमते रहूं, फिरते रहूं, एंजॉय करूं, नेचर को समझूं, अपने आप में मग्न रहूं, गाना गाऊं, मस्त गाना गा के एंजॉय करते रहूं, ठीक है। मैं गाना सुने ना आप, यूँ तो अकेला गिर कर भी संभल सकता हूँ मैं, यूँ तो अकेला गिर कर भी संभल सकता हूँ मैं, तुम जो पकड़ लो हाथ मेरा दुनिया बदल सकता हूँ मैं। ये बहुत उम्मीद, बहुत धांसू लाइन है, ठीक है। और मरते दम तक चाहते कि मैं ऐसे ही अपने आप को स्वस्थ रखूँ और इंजॉय करते रहूँ, ठीक है। यहाँ आइए, क्रीड्स एंड स्कूल्स बहुत खतरनाक चीज़ है। क्रीड्स मीन्स होता है धर्म, religion, R E L I G I O N. Schools means होता है सोच, विचारों का माध्यम। इन अवयांश का मतलब रुकावट, ऑब्स्ट्रक्ट। ऑब्स्ट्रक्ट का मतलब होता है एक बाउंड्री, एक घेरा। तो जो ये धार्मिक चीज़ें हैं, जो धर्म और जातियां हैं, यह कहीं ना कहीं हमको रोकती है, यह रुकावट है। सचमुच बताया ना दोस्त, अगर इंडिया आज तरक्की नहीं कर रहा है ना, इसका मुख्य कारण यही है कि आज के नौजवान बच्चे अपने फेसबुक पर धर्म और जाति का इतना प्रचार कर रहे हैं ना, भले उनको पता नहीं है कि भाई मैथ क्या है, फिजिक्स क्या है, केमिस्ट्री क्या है, बायोलॉजी क्या है, लेकिन धर्म और जाति में इतना मग्न हो चुके हैं कि बस इसी के लिए <clears throat> लड़ रहे हैं। तो यहाँ पे कौन है Walt Whitman कि मैं रिटायरिंग बैक ए वाइल, कुछ देर के लिए मैं इनसे रिटायर होना चाहता हूँ। यानी ये धर्म और जाति और जो जो हमें बचपन में सिखाया गया है धार्मिक विचार है, क्योंकि बंदा ये धार्मिक क्या है, ये है क्रिश्चियन, और क्रिश्चियन में सॉरी ईसाई में, ईसाई ईसाई धर्म के हैं, और ईसाई धर्म में जो पंथ और जो धार्मिक विचारों के बारे में इनको जो बताया गया वो बिल्कुल इन्हें अच्छा नहीं लगता, इसको नहीं मानते हैं। कह रहे हैं what they are, इतनी संख्या में है ना ये जाति धर्म, इसमें इसमें सोच पूजा पाठ बदलाव इतना है, कि क्या करें। ये चाहते हैं कि मैं इनको कुछ समय के लिए भूल जाऊं, लेकिन भाई साहब आज जिस समाज में हम लोग हैं, प्रत्येक इर्द गिर्द में मेरे एक अकेले ना मानने से क्या होता है, बट नेवर फॉरगॉटन। इतना ना लोग हैं यहाँ पे इसको मानने वाला, इस धर्म जाति को और इस पंथ को, कि इसको भूला नहीं जा सकता है, कभी कोई नहीं भूल सकता है। लेकिन कहीं ना कहीं याद रखना होगा ये सब रुकावट है तरक्की में, आगे बढ़ने में, इनके इंजॉयमेंट में। ये चाहते हैं स्वतंत्र होकर जीना, इंजॉय करना, बट ये जो इनका जो धर्म है, जाति है, जो इनको विचारों का जो माध्यम मिला है बचपन से, ये सब कहीं ना कहीं इनको क्या करता है, बाधा बनता है, रुकावट बनता है, ठीक है। अब आइए नीचे, ये आप हिंदी है लिख सकते हैं। नीचे कह रहा है आई हार्बर। हार्बर का मतलब होता है बिलीव करना, मानना, विश्वास करना, फॉर गुड और बैड। ये इतने स्वतंत्र तरीके से जीते हैं कि किसी भी धार्मिक पंथ विचार को नहीं मानते। इनके सामने जो अच्छा है उसको मानते हैं, बुरा है उस पर भी बोलते हैं, अच्छाई में बोलते हैं, बुराई में बोलते हैं, जो बुरा चीज़ है वो बोलते हैं। And I permit to speak at every hazard, हर खतरे में वो अपने आप को आदेश देते हैं कि मैं इसमें बोलूं, यानी कि जो उनके आंखों के सामने गलत होता है उसके बारे में बोलते हैं, सही होता है तो सही के बारे में बोलते हैं। Nature without check with original energy, यानी कि प्राकृतिक जो उनको उनको जो परफेक्ट हेल्थ दिया है, उस हेल्थ के साथ, पूरे जोश के साथ, पूरे ताकत के साथ, अपने असली ऊर्जा के साथ, बिना किसी भेदभाव के आराम से बोलते हैं, ठीक है। ये अपने आप को रोकते नहीं है। यानी मैं अच्छे और बुरे को मानता हूँ, मैं स्वयं को प्रत्येक खतरा पर बोलता हूँ, पर बोलने की अनुमति देता हूँ। स्वभाव को बिना किसी जांच के वास्तविक ऊर्जा के साथ बहने दो, यानी जैसे तुम्हारा स्वभाव है बिना किसी रोक के भेदभाव के इसको बहने दो। स्वभाव में जो है प्रवृत्ति है बोलने दो। जो व्यक्ति जिस स्टाइल का है, टाइप का है, बोलेगा, ठीक है, इस पर कभी बुरा नहीं मानेगा कि सामने वाला बंदा क्या सोचेगा, ठीक है भाई। तो यहाँ पे कोई दिक्कत, ये एक्सप्लेनेशन था आपका, ये हिंदी है, आप चाहें तो लिख सकते हैं भाई, कोई दिक्कत। और वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करना, सब्सक्राइब करना, ठीक है my dear friends. Okay, thank you very much. मिलते हैं अगला वीडियो में इसके ऑब्जेक्टिव के साथ और सब्जेक्टिव क्वेश्चन के साथ, ठीक है। तो भाई आपसे एक बार रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लगे तो जरूर लाइक करना, सब्सक्राइब करना, ठीक है, और शेयर जरूर करना। Okay, thank you very much. Okay, that's all.